कोशिश ऐसी करनी चाहिए, कोशिश ऐसी करनी चाहिए कि हारते हारते कब जीत जाओ पता भी ना चले। हेलो दोस्तों, welcome to Margdarshan classes. मैं M Kumar, director of Margdarshan classes. जैसा कि आप सब जान रहे हो कि ब्रह्मास्त्र बैच में हम लोग पढ़ रहे हैं रेशियो। रेशियो में हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 26 तक पिछली क्लास तक किया था। आज की क्लास में क्वेश्चन नंबर 27 से आगे करेंगे। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 27। क्वेश्चन नंबर 27 देखने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हो और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा, क्योंकि हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन दबाना मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए तो ध्यान देते हैं। क्वेश्चन नंबर 27, एक पार्टी में शामिल महिलाएं और पुरुषों में 3-2 का अनुपात था। जब 20 और पुरुष शामिल हो गए तो अनुपात उल्टा हो गया। सबसे पहले यह समझते हैं कि उल्टा का मतलब क्या हुआ। अनुपात उल्टा होने का मतलब ये दो अनुपात तीन हो गया। ठीक है, आपको एग्जाम में लिखा हुआ है कि उल्टा हो गया या फिर दो अनुपात तीन हो गया, या कल को ये ना लिखकर आपको छह अनुपात सात हो गया, नौ अनुपात तीन हो गया, तो डरने की जरूरत नहीं है, सवाल सब सेम है। ये थोड़ा सा स्टैंडर्ड लैंग्वेज हो गया कि अनुपात उल्टा हो गया। अगर कभी उल्टा ना हो, रेशियो चेंज ना हो, छह अनुपात सात हो जाए, नौ अनुपात तीन हो जाए, तब उल्टा वो नहीं लिखेगा। बात यहां तक समझ में आ गई क्या? उल्टा का मतलब क्या था? पार्टी में शामिल महिलाओं की संख्या थी, कहता है जो पार्टी में शामिल हुई उस महिला की संख्या निकालनी है। सबसे पहले इस सवाल को हम लोग बेसिक मेथड से करेंगे, फिर रेशियो मेथड से करेंगे। तो बेसिक मेथड क्या होगा हम लोगों का, सबसे पहले समझते हैं पॉइंट बाय पॉइंट। देखो, ओमेन रेशियो मैन, कहता है ये तीन अनुपात दो का रेशियो है। ये रेशियो है, ये संख्याएं नहीं है। कहता है 20 आदमी बढ़ गए, तो अब यहां पर कहता है जो मेन है वो 20 बढ़ा है, तो रेशियो में संख्याएं नहीं जोड़ी जा सकती है, तो हमें संख्या माननी पड़ेगी। तो संख्या मानने के लिए एक वेरिएबल x से दोनों में गुना कर लेते हैं, ये थ्री एक्स होगा, ये टू एक्स होगा। टू एक्स में 20 की वृद्धि करने से रेशियो चेंज हो जाता है। रेशियो क्या हो जाता है, उल्टा हो जाता है। रेशियो हो जाता है दो अनुपात तीन। क्लियर है क्या सबका? अब देखो एग्जाम में क्या ये फिगर बनाने की जरूरत पड़ेगी? नहीं पड़ेगी। मुझे अभी आपको समझाना था इसलिए मैंने ये चीज आपको समझाया। अब देखो ये चीज आपको तो समझ में आया होगा कि ऐसा ऐसा क्वेश्चन कह रहा है, लेकिन एग्जाम में जब इस सवाल को हम लोग करने जाएंगे तो कैसे करेंगे वो चीज़ मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं। आप बोर्ड पर ध्यान देना, आपको पूरा पूरा समझ में आएगा। ध्यान देना, एग्जाम में हमें अगर बेसिक भी हम लोग करेंगे तो इस प्रकार से करेंगे। ध्यान देना बोर्ड पर देखो, अगर हमें बेसिक भी करना होगा इस सवाल को तो क्या करेंगे वो मैं समझा रहा हूं। देखो, ओमेन बटा मेन, ओमेन अनुपात मेन हो गया। लिखने का तरीका ये हो गया, ऐसे भी लिख सकते हैं बट ऐसा लिखेंगे थोड़ा आसान रहेगा। अब देखो ये कहता है तीन बटा दो, तीन अनुपात दो को तीन बटा दो लिख सकते हो। अब कोई चीज अगर जोड़ना है तो संख्या को क्या करते हैं, मान लेते हैं। ये थ्री एक्स होगा तो ये टू एक्स होगा। कहता है इसमें बीस इंक्रीज हो रहा है, बीस जोड़ दिया।
कहता है ये पुराना संख्या था, ये पुराना ओमेन की संख्या और ये पुराना मेन की संख्या। कहता है मेन की संख्या में 20 की वृद्धि होती है तो ये जो रेशियो है वो चेंज हो जाता है, इसका जो रेशियो है वो चेंज हो जाता है। ये आपका देखो ये पुराना वाला रेशियो, अब ये जब 20 ऐड किया तो ये नया वाला रेशियो, और नया वाला रेशियो नए वाले रेशियो के बराबर होगा, तो नया वाला रेशियो क्या हो जाता है, उल्टा हो जाता है, तो यानी कि दो बट्टा तीन हो जाता है। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है। अब इस क्रॉस मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो ये आ जाएगा नाइन एक्स, नाइन एक्स बराबर दो दूना चार, फोर एक्स, बीस दूनी चालीस। क्लियर है? चलो अब इसको इधर ले आएंगे तो फाइव एक्स आ जाएगा क्या, फाइव एक्स की वैल्यू कितनी है, चालीस। तो आप मुझे एक्स की वैल्यू बता दो तो कहोगे एक्स बराबर सर आ जाएगा आठ। ये तो एक्स की वैल्यू आई है, हमें क्या पूछ रहा है, ओमेन। तो ओमेन कितना है, थ्री एक्स, तो आप लिख लो ओमेन बराबर थ्री एक्स। एक्स की वैल्यू कितनी है यहां पर पुट कर देते हैं आठ, आठ तिरिक कितना हो जाएगा चौबीस। ये हम लोगों का क्या आ जाएगा आंसर। ओमेन की पुरानी जनसंख्या कितनी थी चौबीस, और नया में भी ओमेन चौबीस रहने वाला है। चलो ध्यान देते हैं, अब यहां से हम लोग आगे समझेंगे। अब कॉन्सेप्ट लेते हैं, रेशियो का कॉन्सेप्ट क्या है, टेक्निकल अप्रोच क्या है, रेशियो का कॉन्सेप्ट क्या है। ध्यान देना, बिल्कुल आराम से मैं समझा रहा हूं आपको, कंप्लीट समझ में आएगा, ध्यान दो। सबसे पहले पहला रेशियो क्या दिया है, पहले पहले इसका रेशियो क्या दिया है, ओमेन अनुपात मेन का रेशियो क्या दे रखा है, रेशियो दे रखा है तीन अनुपात दो का। अब ये बाद में रेशियो क्या हो जा रहा है, बाद में, बाद में इसका रेशियो उल्टा हो जा रहा है, यानी दो अनुपात तीन हो जा रहा है। यहां तक सबका क्लियर है क्या? लेकिन आप मुझे बताओ जनसंख्या इंक्रीज किसकी हो रही है, जनसंख्या जो बढ़ रहा है वो मेन का बढ़ रहा है, तो आप कहोगे सर ओमेन तो इक्वल होना चाहिए दोनों कंडीशन में। अगर मेन की जनसंख्या बढ़ रही है तो ओमेन क्या होना चाहिए, इक्वल होना चाहिए। कहोगे ओमेन में तो कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है। अगर मान लो एक क्लास है, क्लास में लड़का और लड़की दोनों है, मैं कहूं बीस लड़के आ गए तो लड़की पर प्रभाव क्या पड़ेगा, कहोगे कुछ भी प्रभाव नहीं पड़ेगा, पहले जितनी लड़की होगी अभी भी उतनी ही होगी। तो आप कहोगे इसका रेशियो चेंज नहीं होना चाहिए, तो हमें क्या करना होगा, इस रेशियो को इक्वल करना होगा। तो रेशियो को इक्वल करने का रूल मैंने सिखाया है, तीन और दो का एलसीएम कितना होगा, छः, दोनों को क्या बना देंगे, छः बना देंगे। चलो ध्यान देते हैं, इसको छः बनाना है कितना से गुना, तीन से। रेशियो कहता है कि एक पद में अगर तीन से किए हो तो प्रत्येक पद में तीन से करना पड़ेगा, तो यहां भी तीन से कर दिया। अब देखो कहोगे इसको छः बनाना है किससे गुना करेंगे सर, इसको छः बनाना है दो से गुना करेंगे, और दो से जो ही इसमें किए तो इसमें भी करना पड़ेगा। अब मुझे बताओ कि अब ओमेन की जनसंख्या इक्वल हो गई है क्या? अब जो भी परिवर्तन होगा वो मेन में होगा, और मेन में कितने का परिवर्तन अनुपात में हो रहा है, कहोगे अनुपात में परिवर्तन हो रहा है, ये सर दो दूनी चार है, तीन तिया नौ, यानी पांच यूनिट की चेंजिंग आ रही है। पांच यूनिट, पांच यूनिट किसके बराबर है, बीस के बराबर है। अनुपात में पांच अनुपात में पांच बढ़ रहा है, संख्या में कितना बढ़ रहा है बीस, तो अनुपातिक चेंज बराबर संख्यात्मक चेंज होगा क्या? अब कहोगे एक अनुपात की वैल्यू क्या होगी सर? एक अनुपात की वैल्यू पांच चौका बीस यानी चार होगा। क्लियर है सबका? अब यहां से आगे ध्यान दो, एक अनुपात की वैल्यू चार है। अब कल को एग्जाम में कुछ भी तो पूछ सकता है, सिर्फ महिला का ही पूछे यह जरूरी तो नहीं है। तो यहां एग्जाम में क्या सब पूछ सकता है मैं टोटल बताऊंगा, लेकिन अभी क्या पूछा है मैं उसी का जवाब दे रहा हूं, ध्यान देना बोर्ड पे। अभी सबसे पहले इसने कहा हमें निकालने के लिए कि ओमेन की जनसंख्या कितनी है, सिर्फ ओमेन के बारे में पूछा है, ओमेन बराबर, तो आप यहां पर डायरेक्ट इसको राउंड करके गुना कर लोगे, ओमेन की जनसंख्या आ जाएगी। ओमेन कितना रेशियो में, कहोगे तीन गुना दो, छह अनुपात है क्या ओमेन, तो छह अनुपात है, तो कहता है गुना किससे कर लोगे, चार से, और छह चौका कितना हो जाएगा चौबीस। ये हम लोगों का आ गया है आंसर। क्लियर है क्या? ओमेन का, ओमेन की जनसंख्या कितनी है चौबीस। अब आपको कल को सवाल क्या सब पूछ सकता है, मैं यहां पे समझा देता हूं। कहेगा ओमेन की बाद वाली जनसंख्या क्या है, तो पहले जितना है बाद में भी उतना ही होगा। लेकिन मेन की पहली जनसंख्या पूछेगा तो कहोगे दो दूना चार और चार में चार से गुना किया सोलह, लेकिन बाद में इसकी जनसंख्या क्या हो जाएगी, तीन तिया नौ और नौ चौका छत्तीस हो जाएगा क्या? क्लियर है क्या? किसी को कोई दिक्कत नहीं है। चलो अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। अगर आपको ये क्वेश्चन समझ में नहीं आया होगा तो वीडियो को एक बार फिर से रिपीट करके देखो। मैंने आपको बेसिक बताया, टेक्निकल अप्रोच बताया, इसके एक दो मेथड और होते हैं लेकिन टाइम पास होगा। चलो देखते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। चलो क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, दूध तथा पानी के सात सौ उनतीस मिली के मिश्रण में दूध तथा पानी का अनुपात सात दो हो और कितना पानी इसमें मिला दिया जाए जिससे कि दूध और पानी का अनुपात सात तीन हो जाए। ध्यान देना, सबसे पहले हम लोग इस सवाल को टेक्निकल अप्रोच से करेंगे। इसका कारण यह है कि इसका जब मैं बेसिक बनाऊंगा तो कुछ बच्चे बोर होने लगते हैं, तो जिनको टेक्निकल अप्रोच ही सिर्फ चाहिए वो टेक्निकल अप्रोच देख लेना, बेसिक नहीं देखना, थोड़ा सा फॉरवर्ड करके आगे देख लेना, ठीक है। चलो देखते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस को टेक्निकल अप्रोच से। तो कहोगे सर पहले मिल्क अनुपात वाटर कितना था, सात अनुपात दो का रेशियो था। बाद में रेशियो क्या हो गया, बाद में, बाद में जो रेशियो है वो हो गया है सात अनुपात तीन का। लेकिन ये क्या क्या रहा है प्रश्न में कि कितना पानी मिलाया जाए। प्रश्न में क्या कहा, कितना पानी मिलाया जाए। ज्यों ही बोला पानी मिलाएगा तो बराबर क्या होगा, मिल्क बराबर होगा क्या, तो कहोगे मिल्क तब तो सर बराबर होगा। बात की गहराई को समझना, पानी मिलाएगा तो बराबर कौन होगा, मिल्क का, मिल्क मिलाएगा तो बराबर क्या होगा, पानी। ये बात समझ में आ रही है क्या? तो कहता है कितना पानी मिलाया, तो कहोगे सर अभी तो मिल्क पहले से ही बराबर है, बराबर करने की हमें जरूरत नहीं है। तो मिल्क मिलाया कितना, मिल्क में चेंजिंग कितने की हो रही है पहले और बाद में। पहले दो यूनिट था, बाद में तीन यूनिट हो गया, यानी कि एक यूनिट का चेंज हो रहा है। क्लियर है क्या?
तो आपको अब कोई संख्यात्मक डाटा तो दिया हुआ है सात सौ उनतीस, ये संख्यात्मक डाटा है क्या? तो कहोगे सात दो नौ, यानी टोटल मिश्रण है ये, टोटल मिश्रण नौ यूनिट, नौ यूनिट की वैल्यू सात सौ उनतीस है, तो आप बताओ एक यूनिट की वैल्यू कितनी होगी? कहोगे एटी वन। अरे होगा क्या? ये हम लोगों का आंसर आ चुका है, किन्हीं को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब इसका कोई बच्चा बेसिक देखना चाहता है तो बेसिक भी मैं दो तरीके से समझा सकता हूं, आप अगर देखना चाहते हो तो देख सकते हो, ध्यान देना। अब यहां से मैं इसका बेसिक बनाता हूं, रूल वन ये हो गया आपका रूल वन, चलो ध्यान से समझना। अब यहां पे मैं लिख रहा हूं रूल टू, चलो रूल टू में मैं कुछ चीजें पहले आपको समझाता हूं, उसके बाद वो चीज आपको समझ में आएगी, ध्यान देना बोर्ड पे। ये एक मिश्रण है, सपोज करो ये एक मिश्रण है, इसमें मिल्क और वाटर है। ध्यान से समझना बात को, क्या मैं समझाना चाह रहा हूं। तो ये तो पुराना मिश्रण है ना, इसमें मिल्क वाटर है, जो भी होगा जैसा भी होगा है, क्लियर है। अब इसमें क्या कर देते हैं हम लोग, कुछ वाटर को प्लस करते हैं, तो मिश्रण की मात्रा बढ़ के इतनी हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी? बात समझ रहे हो क्या जो मैं समझाना चाह रहा हूं? बोर्ड पे ध्यान देना, आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आने वाला है। मैं क्या बताना चाह रहा हूं, कुछ देर आपको लगेगा ये सब क्या लिखे जा रहे हैं, लेकिन आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा, बस बोर्ड पे ध्यान दो। देखो ये स्टैंडर्ड तरीका है, मैं आगे यूज में भी लूंगा, इसलिए इस तरीका को थोड़ा ध्यान से समझना, क्योंकि अगले सवाल, प्रत्येक सवाल में यही तरीका लगने वाला है। तो यहाँ पे सीखोगे आगे काम देगा, इसलिए सीखना जरूरी है। और बेसिक जिसको आएगा टेक्निकल अप्रोच खुद ही लगा देगा, ध्यान से देखना। तो मैंने कहा कि ये मिल्क वाटर पहले था, अब कुछ वाटर इसमें मिला दिया, एक्स्ट्रा कुछ वाटर मिला दिया, तो अब इसमें वाटर, वाटर की मात्रा बढ़ेगी या मिल्क की मात्रा बढ़ेगी? कहोगे वाटर की मात्रा बढ़ जाएगी। तो आपसे मैं पूछूं कि पुराना में, पुराना मिश्रण में, पुराने मिश्रण में जितना मिल्क होगा, पुराने मिश्रण में जितना मिल्क होगा उतना ही मिल्क क्या नया मिश्रण में नहीं होगा? कहोगे जी सर नया मिश्रण में भी उतना ही मिल्क होगा। क्यों? क्योंकि मिल्क तो बस यहीं पे है, चाहे वो पुराना बोल दो चाहे नया बोल दो, आप मिला क्या रहे हो? वाटर, तो वाटर की मात्राएं चेंज होगी, मिल्क की मात्रा क्या होगी? इक्वल होगी। बात समझ में आ गई क्या? मैं क्या बताना चाह रहा हूं कि अगर आपको वाटर डालेगा तो वाटर की मात्रा चेंज होगी, मिल्क की मात्रा नए तथा पुराने मिश्रण में इक्वल होगा। कहीं कल को मिल्क डाल दे, ऐसा तो नहीं होता है ना, दूध वाला कभी भी पानी डालेगा, रास्ते में मिल्क थोड़ी डाल देगा, चापाकल चलाएगा और उसमें क्या डालेगा? पानी। और हमेशा क्या बढ़ाता है? पानी। अगर डिमांड बढ़ेगा तो पानी बढ़ा देगा, गाय दूध देना ज़्यादा शुरू थोड़ी करने वाली है, तो वो क्या करता है, बार बार पानी मिलाते जाता है। बात समझ रहे हो ना? आगे इससे भी इंटरेस्टिंग सवाल आने वाला है, ध्यान दो पहले।
देखो तो मैंने क्या कहा कि मिल्क, तो मिल्क जो जितना पुराना वाला में था उतना ही नया वाला में भी होगा। क्लियर है क्या? क्यों? क्योंकि यहाँ पे तो आप सिर्फ वाटर मिला रहे हो ना, तो पर्टिकुलर चीज सिर्फ वाटर मिला रहे हो, तो आप कहोगे सर पुराने में जितना मिल्क होगा उतना ही नया वाले में भी मिल्क होगा। तो आप कहोगे सर मिल्क की मात्रा बराबर मिल्क की मात्रा कर देते हैं। बस बात को समझना, अब बात की गहराई को समझना ध्यान से। उसके बाद मैं एक और तरीका समझाऊंगा। सबसे पहले आप बताना मुझे, सात सौ उनतीस लीटर ये टोटल मिश्रण है क्या? सात सौ उनतीस लीटर टोटल मिश्रण है। मैं एक लैंग्वेज भी लिख देता हूं आपकी सुविधा के लिए कि पहले, पहले मिल्क की मात्रा, बिल्कुल आराम से समझा रहा हूं, ध्यान से देखोगे एक भी पॉइंट ऐसा नहीं होगा कि आपको समझ में नहीं आएगा। पहले मिल्क की मात्रा बराबर बाद में मिल्क की मात्रा। क्लियर है? किसी को कोई परेशानी नहीं है। कहता है पहले मिल्क की मात्रा बराबर बाद में मिल्क की मात्रा। तो पहले टोटल मिश्रण कितना था? तो आप कहोगे सात सौ उनतीस था गुरुजी। पहले टोटल मिश्रण कितना था? सात सौ उनतीस। तो कहोगे बाद में टोटल मिश्रण कितना होगा? तो सात सौ उनतीस तो रहेगा ही रहेगा। कहता है इसमें वाटर डाल देता है, तो कहोगे प्लस वाटर डाल देते हैं। कितना वाटर डालें पता नहीं है। अब चलो, तो कहोगे यहां का मिल्क और यहां का मिल्क बराबर होगा सर, तो दोनों मिल्क को बराबर करने के लिए आप क्या बोलोगे कि सर पहले मिल्क और वाटर का जो रेशियो था सात रेशियो दो था, यानी टोटल मिश्रण नौ था, तब मिल्क था सात और वाटर था दो। तो आप बताओ कि वाटर का भाग अगर पूछेगा तो कहोगे दो बटा नौ होगा, अरे होगा कि नहीं? टोटल में कितना? दो लीटर, और यह टोटल में कितना? सात बटा नौ, यानी सात लीटर। तो आप कहोगे अगर मुझे सर टोटल मिश्रण में, टोटल मिश्रण में मिल्क चाहिए तो इससे गुना कर देंगे, अगर टोटल मिश्रण में वाटर चाहिए तो इससे गुना कर देंगे। बात आ रही है समझ में? तो आपको मैंने क्या समझा दिया है कि अब आपको चाहिए क्या? मिल्क, तो मिल्क कितना? सात जो चाहिए ऊपर, और ये है क्या? टोटल मिश्रण। तो पहला टोटल मिश्रण सात और दो मिलके कितना? नौ, ये बराबर होगा किसके? तो कहोगे इधर आ जाते हैं सर, इधर देख लो। अब कहोगे टोटल मिश्रण यहां पर कितना आ रहा है? दस। तो अगर आपको पूछेगा कि मिल्क कितना है तो सात बटा दस, वाटर पूछेगा तो वाटर पूछेगा तो कितना दोस्त? वाटर पूछेगा तो तीन बटा दस। क्लियर है क्या? अगर मिल्क पूछा तो सात बटा दस, वाटर पूछा तो तीन बटा दस। तब यहां पे हम लोग कर देंगे सात बटा में दस। बात आ रही है समझ? जिनको नहीं आ रही होगी वो ये मेथड देख लेगा। चलो अब यहां से सेवन को सेवन से कटा सकते हैं क्या? अब इसका मल्टीप्लाई इसके साथ, इसका मल्टीप्लाई इसके साथ करेंगे। उससे पहले ये देख रहे हैं कि ये कट जाएगा, इससे इसको काट दिया हमने तो वैल्यू कितनी आ रही है? एट्टी वन, एट्टी वन, और ये दस इधर आ जाएगा तो ये आ जाएगा कितना?
ये 10 को यहाँ से मैं काट के यहाँ पे जीरो चिपका दूं, किसी को दिक्कत है? नहीं है। अब देखो सात, अ, सात सौ उनतीस को इसमें से घटा दोगे तो वाटर कितना मिलाया आपको पता चल जाएगा, 81 मिलीलीटर है, लीटर है, जो भी है लगा लेना। क्लियर है क्या? ये तरीका नंबर टू था। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। अब देखो मैं कुछ और चीजें समझाता हूँ। ओ सॉरी, चलो ध्यान देना। कुछ बच्चा कहेगा सर पहला क्वेश्चन में जो एक्स मान के बनाए थे उस टाइप से क्या ये सवाल नहीं बनेगा? बनेगा, और मैं लिख देता हूं, आप सॉल्व करना, बस मैं समझा देता हूं उसे कैसे सॉल्व किया जाएगा। देखो नहीं तो वो कहेगा क्या सर बार बार मेथड चेंज कर दे रहे हो, तो ध्यान देना। देखो अब यहां पर आपको अगर पहला वाला मेथड लगाना जो पहले मैंने बताया था तो वो लगाना है, वो भी बनेगा। तो आप लिख लो मिल्क बाय वाटर, इसका रेशियो है सेवन बाई टू। क्या मिला रहा है? तो कह रहा है कि पानी मिला रहा है। तो पानी मिला रहा है, कितना मिला रहा है? तो पानी एक्स मिला रहा है। पानी का संख्यात्मक मान नहीं दिया हुआ तो मैंने डायरेक्ट एक्स लिख दिया। तो आप मुझे बताओ क्या रेशियो में कोई नंबर जोड़ा जा सकता है? नहीं जोड़ा जा सकता है। तब इसका संख्यात्मक मान क्या होगा ये हमें निकालना पड़ेगा। तो हम इस दोनों का सम पहले पता करते हैं, सात और दो, मिल्क प्लस वाटर कितना हो जाएगा दोस्त? मिल्क प्लस वाटर की वैल्यू नाइन रेशियो है। नाइन रेशियो की वैल्यू कितनी है? सात सौ उनतीस। तो आप मुझे बताओ एक रेशियो की वैल्यू कितनी आ जाएगी? इक्यासी एट्टी वन आएगा क्या? अब इक्यासी एट्टी वन आ चुका है तो आप यहां से क्या बोलोगे सर एक यूनिट की वैल्यू इक्यासी है तो सात यूनिट की वैल्यू सात गुना इक्यासी और इसकी वैल्यू कितना? दो गुना इक्यासी। अब ये बराबर होगा किसके? तो बराबर होगा सात बटा तीन। अब इसे आप सॉल्व कर लेना, x की वैल्यू जो आएगा वो आपका आंसर होगा, x बराबर इक्यासी आएगा। क्लियर है क्या? आप इसे सॉल्व करना। चलो मैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट बताने की कोशिश करता हूं। अगर आपको समझ में नहीं आया होगा एक बार फिर से रिपीट करके देखना। और ये सबसे बेस्ट मेथड है, ये मैं इसलिए समझा दिया कि आपको टेक्निकल अप्रोच के साथ साथ बेसिक आना मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और ये बेसिक आगे जब परसेंटेज पर क्वेश्चन आ जाएगा तब ये वाला बेसिक बहुत ही आसान मेथड से किसी भी सवाल को सॉल्व करेगा। क्लियर है क्या? चलो अगला सवाल देखते हैं, और उस सवाल में मैं मात्र एक मेथड बताऊंगा क्योंकि टाइम ज़्यादा पास हो रहा है और गर्मी बहुत ज़्यादा है, जितना पढ़ाने का मन है थोड़ा सा डिले हो पा रहा है। चलो देखते हैं क्वेश्चन नंबर उनतीस। किसी मिश्रण में दूध तथा पानी सात पाँच के अनुपात में है। मिश्रण में पंद्रह लीटर पानी मिला देने से नए मिश्रण में दूध का पानी से अनुपात सात अनुपात आठ हो जाता है। नए मिश्रण में पानी की कुल मात्रा होगी। देखो इस सवाल को हम लोग बस टेक्निकल अप्रोच से करेंगे। अगर आपको बेसिक करना है तो खुद से करना और हमें बताना कि आपसे हुआ या नहीं, कमेंट में लिखना। नहीं हुआ होगा तो मैं किसी दिन उसके लिए स्पेशल वीडियो बनाकर आपको डाल दूंगा। चलो देखते हैं क्वेश्चन। तो सबसे पहले इसमें क्या क्या रहा है, पहले पहले मिल्क अनुपात वाटर और ये बाद में, बाद में कहता है मिल्क अनुपात वाटर क्या होगा। तो पहले मिल्क अनुपात वाटर था सात अनुपात पांच, कहता है पंद्रह लीटर मिलाता है क्या चीज, पंद्रह लीटर पानी मिला देता है तो रेशियो हो जाता है सात अनुपात आठ। अब ध्यान देना, तो क्या मिला रहा है, कहोगे कि पानी मिला रहा है सर, पानी मिला रहा है, इसका मतलब मिल्क क्या होगा, बराबर होगा। ये बात तो आपको समझ में आने लगी होगी ना, पानी मिलाएगा तो मिल्क बराबर, मिल्क मिलाएगा तो पानी बराबर, क्लियर। अब चलो कितना अनुपात में पानी मिलाता है, कहोगे तीन अनुपात मिलाता है। तीन अनुपात की वैल्यू कितनी है, पंद्रह, तो एक अनुपात की वैल्यू कितनी होगी, पांच तिया पंद्रह, पांच। क्लियर है क्या? अब यहां से समझना, अब आपको वैल्यू चाहिए किसका, तो कहता है कि नए मिश्रण में पानी की मात्रा, तो नया मिश्रण कौन, ये नया मिश्रण यही है ना, नया मिश्रण का रेशियो। तो कहोगे नए मिश्रण में पानी चाहिए तो इसमें गुना, नए मिश्रण में मिल्क चाहिए इसमें गुना, पुराने मिश्रण में पानी चाहिए इसमें गुना, पुराने मिश्रण में मिल्क चाहिए इसमें गुना, पुराना टोटल मिश्रण चाहिए तो सात पाँच बारह में गुना कर लोगे, अगर नया टोटल मिश्रण चाहिए तो सात दूनी चौदह एक पंद्रह में गुना कर लोगे। क्लियर है? लेकिन अभी हमसे ये नहीं पूछा है, हमसे बस ये पूछा कि पुराने, सॉरी नया मिश्रण में पानी की मात्रा क्या होगी। तो कहोगे नया मिश्रण में पानी की मात्रा चाहिए आठ पच्चे चालीस, यानी चालीस लीटर आंसर आ रहा है। क्लियर? किसी को दिक्कत है क्या? अगर आपसे कल को पूछ लेगा कि नया टोटल मिश्रण क्या होगा तो पंद्रह यूनिट में गुना करोगे, पुराना टोटल क्या होगा बारह यूनिट में पांच का गुना कर लोगे, आंसर आ जाएगा। सबको बातें समझ में आ रही होगी। क्लियर है क्या? चलो इसे आप नोट कर लो, देखते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। चलो ध्यान दो, चलो क्वेश्चन नंबर तीस, चीनी और पानी के एक लीटर के मिश्रण में पानी तीस परसेंट है, उस मिश्रण में कितना चीनी और डाला जाए कि पानी का प्रतिशत पंद्रह हो जाए। देखो इस सवाल को हम लोग बेसिक अप्रोच से बनाएंगे और बेसिक अप्रोच बिल्कुल आसान हो जाएगा। उसके बाद मैं टेक्निकल अप्रोच भी इसका सिखाऊंगा। तो जो मैं बेसिक अप्रोच सिखाने जा रहा हूं इसमें जो कॉन्सेप्ट है उस कॉन्सेप्ट को पहले थोड़ा मैं समझाता हूं और कॉन्सेप्ट से ही ये सवाल ज़्यादा आसानी से बनेगा, टेक्निकल अप्रोच इसमें लंबा हो जाएगा। तो आप पहले कॉन्सेप्ट को सीखने की कोशिश करो। इस कॉन्सेप्ट को मैंने पीछे भी यूज़ किया था, एक बार यहाँ पे भी मैं फिर से समझा रहा हूँ, बस कॉन्सेप्ट को देखना, और कॉन्सेप्ट ही इतना आसान है तो टेक्निकल अप्रोच यहाँ पर लगाने की हमें कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सबसे पहले परसेंटेज का एक कॉन्सेप्ट सीखते हैं। कोई भी मिश्रण जो होता है अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है। क्लियर है? अब यहां पे हमें मिश्रण है शुगर और शुगर और वाटर का। बात की गहराई को समझना जो मैं समझाना चाह रहा हूं। देखो तो यहां कह रहा है शुगर तीस परसेंट, सॉरी वाटर तीस परसेंट है, तो शुगर कितना होगा? कहोगे सत्तर परसेंट शुगर होगा। बात समझ रहे हो क्या?
वाटर अगर तीस परसेंट है, शुगर सत्तर परसेंट, अगर ये कह देगा सत्तर परसेंट है तब ये तीस परसेंट हो जाएगा। अगर कह देगा ये चालीस परसेंट है तो ये कितना हो जाएगा, साठ परसेंट। अगर ये कह देगा ये नब्बे परसेंट है तो ये कितना हो जाएगा, दस परसेंट। यानी अगर मुझे एक दिया रहेगा दूसरा सौ में से घटाकर निकाल देंगे। ये बात सबको समझ में आ गई है क्या? अब चलो, अब एक चीज और हमें समझनी है जो कि मैं पीछे भी आपको समझाया था। आप कहोगे ये एक मिश्रण है, ये एक क्या है, मिश्रण है। इस मिश्रण में शुगर और वाटर है और कहता है इसमें ऊपर से भी शुगर मिला दिया जाता है, शुगर इसमें और मिला दिया, ठीक है। ध्यान से समझना जो मैं समझाना चाहता हूं, बस ध्यान से समझते रहना, आपको सारी बातें समझ में आ जाएगी। देखो अगर इसमें और शुगर मिला दिया तो आप कहोगे कि यहां पर शुगर अगर सरप्लस किया है तो शुगर की मात्रा चेंज होगी और मिश्रण की मात्रा चेंज होगी, मिश्रण बढ़ेगा शुगर बढ़ेगा। ध्यान से समझना, मिश्रण की मात्रा बढ़ सकती है, शुगर की मात्रा बढ़ सकती है, क्या वाटर की मात्रा बढ़ेगी या घटेगी? कहोगे वाटर के साथ तो हमने कुछ किया ही नहीं, वाटर का मात्रा कांस्टेंट रहने वाला है सर। तो आप मुझे बताओ, अगर मैं आपसे पूछ लूं यहाँ पे कि पहले वाटर कितना था, कहोगे डब्लू था सर, बाद में वाटर कितना था, फिर भी डब्लू था। बाद में यहां पे पूछूं वाटर कितना है, कहोगे डब्लू है क्यों? इस गोले में भी वाटर डब्लू और इस गोले में भी वाटर डब्लू है, तो वाटर की मात्रा में कोई चेंजिंग नहीं हो पा रही है, वाटर की मात्रा ज्यों का त्यों रह रहा है। तो आप कह सकते हो यहां से कि सर पहले वाटर की मात्रा और बाद में वाटर की मात्रा बराबर होगी। क्लियर है यहां तक? चलो एक चीज और समझते हैं, इसका जस्ट विपरीत। देखो अगर मैंने इस यहां पे कह दिया कि ये शुगर और वाटर का मिश्रण है, ये जो मिश्रण है ये किसका है, शुगर और वाटर का मिश्रण है। ध्यान से समझना। अब कहते हैं इसमें से कुछ शुगर माइनस कर देते हैं, जिसके कारण ये जो गोला था वो कमेगा। इसमें से कुछ शुगर हमने निकाल दिया, कुछ शुगर निकाला तो अब ये गोला बचा, इसमें भी शुगर वाटर रहेगा, रहेगा ना, कुछ निकाला है, टोटल शुगर नहीं निकाला हमने, कुछ शुगर उसमें से निकाल दिया। तो आप कहोगे तो यहां भी तो शुगर वाटर रहने ही वाला है ना सर, तो शुगर वाटर रहेगा। बट आप मुझे समझाना कि आपने शुगर निकाला है पानी के साथ तो कुछ नहीं किया है, तो पानी तो उस कंडीशन में भी इक्वल रहने वाला है। तो आपको मैं यहां से क्या समझा दे दिया हूं कि मिश्रण में कोई चीज डाला जाए या निकाला जाए, मिश्रण में जो चीज डाला जाए या निकाला जाए उसकी मात्राएं नए तथा पुराने मिश्रण में भिन्न-भिन्न होती है, लेकिन जिसे ना डाला जाए ना निकाला जाए उसकी मात्रा नए तथा पुराने मिश्रण में दोनों में इक्वल होती है। ये बात सबको समझ में आ रही है क्या? चलो बस यही चीज मुझे समझाना था। तो अब आप प्रश्न को देखते के साथ आपके दिमाग में एक चीज आनी चाहिए कि हमें क्या इक्वल करना है। हमें क्या इक्वल करना है? तो देखो प्रश्न पढ़ रहा हूं, अब सवाल मैं बनाना शुरू कर रहा हूं। चीनी और पानी के एक, एक लीटर के मिश्रण में पानी तीस परसेंट है, उस मिश्रण में कितना चीनी और डाला जाए कि पानी का प्रतिशत पंद्रह हो जाए। देखो कहता है कितना पानी और डाला जाए, तो बेसिक से हम लोग बना रहे हैं, तो जिसके बारे में पूछेगा उसी को एक्स मान लेंगे। हमसे क्या पूछा है, कितना पानी डाला जाए, सॉरी पानी नहीं, कितना शुगर डाला जाए। तो कितना शुगर डाला जाए, मैंने कहा डाला गया शुगर बराबर एक्स, डाला गया शुगर बराबर एक्स। क्लियर है क्या? डाला गया शुगर बराबर हमने क्या कह दिया दोस्त, एक्स। तो अगर डाला गया शुगर एक्स है तब आगे अब समझना, तो कहोगे सर शुगर डाल रहा है तो बराबर क्या होगा, वाटर। तो कहोगे पहले, पहले देखो एग्जाम में ये सब लिखना नहीं है, मैं लिख इसलिए रहा हूं कि आपको समझ में ज्यादा आएगा। पहले वाटर की मात्रा बराबर बाद में वाटर की मात्रा। अब ये भी समझाया, जिसको ना डाला जाए ना निकाला जाए उसकी मात्रा नए तथा पुराने मिश्रण में इक्वल होती है। अब यहां से समझना मेरे दोस्त कि यहां से प्रश्न क्या कह रहा है, एक लीटर, एक लीटर, लेकिन आंसर मिलीलीटर में दिया है, तो एक लीटर को कितना लिख सकते हैं, एक हजार मिलीलीटर। एक लीटर को क्या लिख सकते हैं, एक हजार मिलीलीटर। एक हजार मिलीलीटर में वाटर कितना है, तो कहता है वाटर तीस परसेंट है। अब कल को ये प्रश्न भी चेंज करके लिख सकता है, यहां लिख देता कि यहां पर वाटर के जगह लिख देता कि शुगर, यहां वाटर के जगह आपको लिख देता, वाटर के जगह लिख देता शुगर बराबर सत्तर परसेंट। तो ये सत्तर परसेंट का हम लोग यूज नहीं करते, हम लोग यूज तीस ही परसेंट का करते, क्योंकि सत्तर परसेंट की हमें जरूरत नहीं है, हमें वाटर चाहिए। कहोगे सत्तर परसेंट अगर शुगर है तो तीस परसेंट वाटर है, जरूरत जिसकी होगी यूज उसी का होगा। अगला क्वेश्चन में ये खुद चेंज होके आएगा, ध्यान देना, मैं अभी ये समझा दिया आपको। तो अभी तो कहता है कि वाटर चाहिए, तो कितना परसेंट वाटर है, तीस परसेंट, टोटल मिश्रण का तीस परसेंट वाटर है। अब आगे समझना, कहता है नया मिश्रण क्या है, कहोगे पुराना मिश्रण एक हजार, एक हजार मिलीलीटर था, उसमें एक्स मिलीलीटर और मिलाया गया है। क्लियर है क्या, एक्स मिलीलीटर और मिलाया गया, तो अब ये जो बना है नया मिश्रण। कहता है नए मिश्रण में पानी की मात्रा, तो नए मिश्रण में पानी की मात्रा कितना है, पंद्रह। अब ये पंद्रह के जगह पर पानी ना लिखकर यहां शुगर अगर लिखा होता तो ये पचासी लिख रहा होता, बात समझ रहे हो क्या। लेकिन हमें पचासी से काम नहीं होता, हमें काम पंद्रह से ही होता, क्योंकि हमें चाहिए क्या, वाटर चाहिए। चलो यहां पर कितना लिख दोगे आप, पंद्रह परसेंट। क्लियर है क्या सबका। चलो अब इसे सॉल्व कर लेंगे, हम लोगों का आंसर आ जाएगा। परसेंट से परसेंट कट गया, परसेंट से परसेंट कट गया, पंद्रह दूना तीस हो गया, ये दो हजार और ये एक हजार घट जाएगा तो बचेगा x बराबर एक हजार एम एल आंसर है।
आपको समझ में आया होगा। अब मैं आपको टेक्निकल अप्रोच से भी बताता हूं सवाल, लेकिन इस सवाल को बनाने का इससे कोई भी बेस्ट तरीका नहीं है। चलो वै-, वैसे मैं समझा देता हूं आपको, आप कहोगे उस मेथड से सर ने नहीं बताया तो मैं दिखा देता हूं वो मेथड भी आपको। चलो देखो, देखो अब ये कहता है पहले और ये बाद, ध्यान से देखना, मिल्क, मिल्क नहीं है शुगर है, शुगर अनुपात वाटर। तो कहता है शुगर अनुपात वाटर, वाटर तीस परसेंट है, ये तीस परसेंट है तो ये कितना हो जाएगा सत्तर परसेंट। ये बात तो अभी अभी जस्ट समझाया है। कहता है बाद में क्या है, पानी पंद्रह परसेंट है तो ये कितना है, ये पचासी परसेंट होगा क्या। अब चलो रेशियो के फॉर्म में इसको थोड़ा सा ला देते हैं तो थोड़ा अच्छा लगेगा। कहोगे सर तब ये जीरो और ये जीरो कटा देते हैं, कटने वाला है। अब इसको पाँच से काट दो, पाँच से काटोगे पाँच तिया पंद्रह, और इधर देखो सत्रह पच्चे पचासी, ये सत्रह आ गया, ठीक है। ये रेशियो, यहाँ भी रेशियो है। अब आपको कहता है कि शुगर मिलाया जाता है, तो शुगर मिला रहा है तो वाटर क्या होगा इक्वल, और यहाँ आपका सौभाग्य है कि वाटर पहले से ही इक्वल है। तो कहता है कितना शुगर मिला रहा है, तो कहोगे यहाँ पर शुगर जो मिलाया जा रहा है ये सात है और ये हो गया सत्रह, यानी दस यूनिट मिलाया जा रहा है। यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ चेंजिंग कितने यूनिट का अनुपात में चेंज हो रहा है, दस यूनिट बढ़ रहा है, तो कहोगे संख्या में कितना बढ़ेगा ये हमें पता करना है, जबकि टोटल मिश्रण के बारे में हमें दिया गया है। टोटल मिश्रण कितना है, कहोगे अनुपात में सात तीन दस, अनुपात में सात तीन दस, तो दस यूनिट की वैल्यू अनुपात में कितना है सात और तीन दस, दस यूनिट बराबर कितना दिया है एक हजार, एक हजार। तो आपसे पूछ रहा है एक, एक हजार है, अगर दिख नहीं रहा होगा तो मैं फिर से मिटा के लिख दे रहा हूं, देख लो एक बार, थोड़ा सा जगह मैं मैनेज कर लेता हूं। चलो अब देखो ये सात और तीन नौ, सॉरी सात तीन दस, दस अनुपात की वैल्यू कितनी है एक हजार। गर्मी के कारण कुछ कुछ बोले जा रहा हूं, सात तीन नौ बोल दे रहा हूं, चलो गर्मी कुछ ज्यादा ही है आज। सात तीन दस, तो दस यूनिट की वैल्यू हमें पता है, दस यूनिट की वैल्यू निकालनी भी है तो एक यूनिट निकालने की कोई जरूरत नहीं, एक हजार आंसर आ चुका है, ठीक है। ऐसे भी आप सवाल कर सकते थे, लेकिन ऐसा नहीं करना, मैं बार-बार समझा रहा हूँ, सवाल को इसी मेथड से करना, क्योंकि कभी सोलह पूर्णांक दो बटा तीन, छियासठ पूर्णांक तीन बटा पाँच कुछ भी दे सकता है, तो आपको वहाँ पर ये मेथड से बढ़िया ये मेथड होगा। तो इसीलिए मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूँ कि अगर इस परसेंटेज में सवाल होगा तो इस मेथड का यूज करना, और डायरेक्ट जब रेशियो दिया रहेगा तभी रेशियो का यूज करें, ठीक है। ज़बरदस्ती कहीं भी रेशियो ना लगाएं, लगाने का तो मैंने भी लगा दिया, लेकिन ज़बरदस्ती कोई काम नहीं करनी है। जहाँ बेसिक कॉन्सेप्ट अच्छा है वहाँ बेसिक लगाएंगे, जहाँ टेक्निकल अप्रोच अच्छा है वहाँ टेक्निकल अप्रोच लगाएंगे। देखते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, और अब हम सभी सवाल को इस मेथड से करेंगे।
इस सवाल को करने का एक दो तरीका और है, लेकिन अब उतना टाइम नहीं है, ऐसे ही ढेर सारा टाइम पास हो गया। मैं दो सवाल जल्दी जल्दी करवा देता हूं क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है। चलो देखते हैं। 9 मिली सेविंग लोशन में 50% अल्कोहल है, इसमें कितना पानी और मिला दिया जाए कि नए मिश्रण में 70% पानी हो जाए। चलो ध्यान देते हैं। देखो कहता है क्या मिला रहा है, सबसे पहले यह ध्यान देना है, मिला क्या रहा है। कहता है इसमें कितना पानी मिलाया जाए, तो पानी मिला रहा है तो बराबर क्या होगा, एसिड बराबर होगा ना, पानी मिला रहा है तो बराबर क्या हो जाएगा, एसिड। लेकिन पूछ रहा है कितना पानी मिलाया जाए, तो मैंने कहा था जो चीज पूछेगा उसी को एक्स मान लेना, तो हमने मान लिया मिलाया गया पानी बराबर एक्स, गया पानी बराबर एक्स। क्लियर। चलो अगर पानी मिला रहा है बराबर क्या होगा, एसिड, तो कहोगे पहले पहले एसिड की मात्रा, एग्जाम में ये नहीं लिखना है, बराबर होगा बाद में, बाद में एसिड की मात्रा। अब समझना जरा, तो पहले टोटल मिश्रण कितने का था, कहोगे 9 मिली लीटर था, तो अब आपको पहले 9 था, बाद में क्या हो जाएगा, 9 प्लस एक्स हो जाएगा, क्योंकि एक्स लीटर क्या मिला दे रहा है, पानी मिला दे रहा है। क्लियर है क्या। अब कहता है 9 लीटर <clears throat> 9 लीटर में 50% अल्कोहल है, आपको अल्कोहल ही चाहिए, तो 9 लीटर का 50%, 9 लीटर का 50%, तो 9 लीटर का 50% बराबर क्या होगा, अल्कोहल। तो 9 लीटर का 50% अल्कोहल पहले, अब बाद में कितना है, 9 प्लस एक्स लीटर का 70% पानी है, लेकिन आपको चाहिए क्या, अल्कोहल, आपको चाहिए क्या, अल्कोहल। तो 70% पानी है तो अल्कोहल कितना होगा, 100 में से घटा के बोल दो 30। आया कहां से, हिंट में लिख दो, 100 माइनस 70 से आया है। चलो अब सॉल्व कर लेते हैं। पहले ये परसेंट परसेंट कट गया, जीरो से जीरो कट गया, इससे इसको काट दो, तीन तिया नौ कट गया। अब देखो, अब ये नौ में से तीन घटा दो तो x की वैल्यू कितनी आ रही है, कहोगे x बराबर सिक्स मिलीलीटर एम एल आंसर है। किसी को दिक्कत है तो बताना, बेसिक बनाना है आप खुद से बनाओ, मिटा दो, क्लियर है सबका। चलो देखते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट।
अंतिम सवाल आज की क्लास का, क्वेश्चन नंबर बत्तीस। एक बड़े तरबूज का वजन 20 केजी है, वह इसके भार का 96% पानी है। यदि इसे धूप में रख दिया जाए और इसका कितना पानी वाष्पीकृत हो जाए कि भार का 95% पानी रह जाए तो कितना केजी पानी का वाष्पीकरण हुआ? पहला प्रश्न। इस कारण तरबूज का घटा हुआ भार कितना होगा? देखो, इस दोनों क्वेश्चन को मैं अलग-अलग बनाऊंगा, ठीक है। आप इसको बनाकर भी इसका आंसर दे सकते हो या इसको बनाकर भी इसका आंसर दे सकते हो, ठीक है। लेकिन मैं दोनों को अलग-अलग क्यों बता रहा हूं, इसका कारण यह है कि एग्जाम में या तो ये पूछेगा या तो ये पूछेगा, इसलिए आपको मैं दोनों से दोनों आंसर निकालना सिखाऊंगा। अब कब किसको मानना है वो भी सिखाऊंगा, बस बोर्ड पे ध्यान दो। यह अंतिम सवाल है आज की क्लास का। तो आप यहां से ध्यान दो, कहता है एक बड़े से तरबूज का वजन 20 केजी है, उस वह उसके भार का 96% पानी है। तो जब वाष्पीकरण होगा तो क्या उड़ेगा, पानी उड़ेगा कि उसका ठोस भाग उड़ेगा? कहोगे पानी उड़ेगा। तो पानी उड़ेगा तो बराबर क्या होगा, ठोस। ये बात तो क्लियर है क्या? चलो अब बोर्ड पे आ जाओ। आपको पहला प्रश्न जो पूछा है, मैं पहला प्रश्न को सॉल्व कर रहा हूं, बस बोर्ड पे ध्यान रखना। पहला प्रश्न हमसे क्या पूछा, कितना केजी पानी का वाष्पीकरण हुआ? तो मैंने कहा माना, माना एक्स केजी पानी वाष्पीकृत, वाष्पीकृत हुआ। क्लियर है क्या? एक्स केजी पानी उड़ गया, वाष्पीकृत हो गया। अब यहां से समझना आगे, तो कहोगे पानी उड़ा है बराबर क्या होगा, ठोस। तो कहोगे पहले ठोस, पहले ठोस बराबर बाद में ठोस। क्लियर है क्या? पहले ठोस की मात्रा बराबर बाद में ठोस की मात्रा। तो पहले ठोस कितना होगा? कहोगे टोटल तरबूज तो 20 केजी का था, टोटल तरबूज कितने केजी का था, 20 केजी का। कहता है 20 केजी में 96% पानी है, तो हमें तो पानी चाहिए ही नहीं, पानी तो उड़ रहा है तो पानी नहीं चाहिए। जिसे डाला जाए या निकाला जाए उसकी मात्राएं अलग-अलग होती है। तो पानी निकाला जा रहा है तो पानी की मात्राएं तो चेंज होने वाली है, तो हम बराबर किसको करेंगे, ठोस को। तो कहोगे कि 96% पानी है तो ठोस यहां पर कितना है, तो कहोगे 4%। 20 केजी का 4% जो है वो ठोस है। ये बात तो समझ में आ गई है आपको। चलो अब आगे देखते हैं। कहता है 20 केजी में से कितना वाष्पीकृत हुआ, तो कहोगे एक्स वाष्पीकृत हुआ, तो कहोगे 20 माइनस का एक्स। क्लियर? अब चलो, कहता है कि नए जो, नया जो अब भार आया है, ये जो नया वाला भार आया है इसमें 95% पानी है, तो हमें पानी का काम थोड़ी है, हमें पानी तो चाहिए ही नहीं। तो 95% यदि पानी है तो आप मुझे बताओ कि ठोस कितना होगा? कहोगे 5% होगा सर, 5%।
क्लियर? चलो अब कटा देते हैं, आंसर आ चुका है। बस बोर्ड पे ध्यान देना। देखो परसेंट परसेंट गया काम से, पाँच से इसको काट दिया, ये आ गया सोलह। अब कहोगे बीस आके घट जाएगा तो एक्स की वैल्यू कितनी आ रही है? कहोगे एक्स की वैल्यू आ रही है सर चार, यानी चार केजी जो होगा वो वाष्पीकृत हो गया। ये तो पहले प्रश्न का उत्तर है। अगर आपसे यहां से कोई पूछ दे, अगर ये दोनों सवाल एक साथ पूछा होता तो आप कह रहे हो तो इसका आंसर तो आ गया सर, टोटल मिश्रण 20 केजी का है तो नया मिश्रण कितने केजी का होगा? 20 केजी में से 4 केजी वाष्पीकृत हो गया, नया मिश्रण 16 केजी का होगा। यहां से निकाल सकते हो आंसर, लेकिन दोनों जब पूछेगा एक साथ तब ना, आपको कहीं ये पर्टिकुलर पूछ लिया तो क्या ये बनाकर फिर ये निकालेंगे? नहीं सर। देखो अब क्या करना है, दूसरा प्रश्न का मैं आंसर दे रहा हूं, ध्यान से देखना बोर्ड पर। सवाल खत्म हो रहा है, दूसरा भी बिल्कुल आसान सा सवाल है, दूसरा भी बस बोर्ड पे ध्यान दे दो। दूसरा क्वेश्चन कहता है इस कारण तारबूज का घटा हुआ भार कितना है? तारबूज का घटा हुआ भार, नया भार मैं मान लेता हूं, नया नया भार बराबर एक्स मान लिया। तो पुराना भार कितना था? 20, नया भार कितना हो गया? एक्स। लेकिन अभी भी तो बात वही है कि पहले ठोस की मात्रा बराबर बाद में ठोस की मात्रा। यहां लिख दो पहले ठोस बराबर बाद में ठोस। क्लियर है क्या? पहले जितना ठोस होगा बाद में भी उतना ही ठोस होगा। तो कहता है पहले टोटल मात्रा 20 केजी का था और बाद में अब टोटल मात्रा तो मान ही लिए हो ना, अब 20 माइनस एक्स लिखने की हमें जरूरत नहीं है। उस समय हमने एक्स किसको माना था? तो कितना पानी वाष्पीकृत हुआ था उसको हमने एक्स माना था, लेकिन अभी एक्स हम किसको मान रहे हैं? बाद वाला जो नया मिश्रण है इसी को एक्स मान लिए। उस समय नया मिश्रण 20 माइनस एक्स था, लेकिन अभी नया मिश्रण को ही हमने एक्स मान लिया है, तो यहां पर डायरेक्ट नया मिश्रण लिख देंगे। तो कहोगे 20 लीटर में ठोस कितना था? तो कहोगे 96% वाटर था, तो ठोस कितना था? 4%। अब यहां आ जाओ, कहोगे यहां पर कितना होगा? तो कहोगे 95%, किधर गया? 95% पानी है, तो ठोस कितना है? कहोगे 5%। क्लियर? चलो अब इसे कटा देते हैं, हम लोगों का आंसर आ चुका है। परसेंट परसेंट से कट गया, इससे इसको काट दोगे आ गया 4। अब x की वैल्यू कितनी आ रही है? 16 लीटर केजी जो भी है लिख लो। मैंने आपको ऐसा क्यों समझाया, ये बात तो आप समझ गए होंगे, क्योंकि अगर पर्टिकुलर पूछेगा तो पर्टिकुलर पर्टिकुलर बना लेंगे, अगर दोनों साथ में पूछेगा तो यहां से भी आंसर ला ही सकते हैं कि एक्स लीटर ये है तो नया मिश्रण क्या होगा, एक्स यहां से घटा लेंगे, नया मिश्रण कितना 16 लीटर का हो जाएगा। क्लियर है क्या? आप सबों को कंप्लीट समझ में आया होगा। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, see you in the next class, thank you.